So hey guys, welcome to my channel. So guys, आज का हमारा CSS tutorial से रिलेटेड 11th video है और आज के इस वीडियो हम डिस्कस करने वाले हैं how to insert CSS and CSS3 in HTML या वेब पेजेस की हम वेब पेजेस के अंदर CSS को कैसे इंसर्ट कर सकते हैं। अगर आप अपने HTML document के अंदर CSS file को लिखना चाहते हैं तो आप उसको कैसे लिखेंगे, उसको लिखने के लिए आपके पास हैं थ्री वेज। ठीक है, तो लिखा हुआ नीचे three ways of inserting CSS and CSS3 in HTML web pages. Web pages के अंदर CSS को या CSS3 को इंसर्ट करने के थ्री वे हैं। तो थ्री वे को हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे आने वाले वीडियोस में। आज हम फर्स्ट ऑफ ऑल डिस्कस करने वाले हैं फर्स्ट पार्ट इसका। ठीक है, तो फर्स्ट क्या है, एक internal CSS, जिसको हम एम्बेडेड CSS भी बोलते हैं। ठीक है, और सेकंड है इनलाइन CSS और थर्ड है एक्सटर्नल CSS। ठीक है, स्टेप बाय स्टेप वीडियोस जो आएंगी हम उसमें डिस्कस करेंगे। आज की वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं हम फर्स्ट पार्ट कि हम एक HTML web pages के अंदर internal CSS कैसे अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो आपको मैं दिखाता हूँ, यहाँ पे लिखा हुआ है internal CSS। तो इंटरनल स्टाइल शीट, अब CSS क्या है, कास्केडिंग स्टाइल शीट है। तो एक जो CSS की जो प्रॉपर्टी लगेंगी वो इंटरनल स्टाइल शीट पे लगेंगी। क्या है, internal style sheet is a set of style. ये क्या है, एक सेट है स्टाइल का। This is created as a part of HTML document and internal CSS placed inside head tag by style tag and its selectors. जिनको सिलेक्टर्स के बारे में नहीं पता, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए हैं, आप सिलेक्टर की वीडियो जाके देख सकते हैं। मैंने सिलेक्टर में बताया है कि आप कैसे कैसे सिलेक्टर को ऐड कर सकते हैं और कहाँ पर आप उसको अटैच कर सकते हैं। ठीक है, तो यह क्या कह रहा है कि जो internal CSS जो आपकी अप्लाई होगी वो होगी हेड टैग के अंदर, यानी कि आपको उसको हेड टैग के अंदर लिखना पड़ेगा विद स्टाइल टैग। ठीक है, और उसके सिलेक्टर्स। ठीक है, प्रैक्टिकल करेंगे अभी तो आपको पता लगेगा कैसे आप उसको अटैच कर सकते हैं। ठीक है, नीचे यहाँ पे सिंटैक्स लिखा हुआ है इसका, पहले internal CSS syntax. Syntax देखो, आपको HTML का सिंटैक्स तो पता होगा। ठीक है, डॉक टाइप HTML लिखते हैं आप, फिर HTML tag open करती हैं, फिर हेड टैग ओपन करती हैं, हेड टैग के अंदर आप टाइटल लिखते हैं और टाइटल को क्लोज करते हैं। ठीक है, उसके बाद आप क्या करते हैं, यहाँ पे हेड टैग क्लोज करते हैं, बॉडी को ओपन करते हैं, फिर बॉडी क्लोज और HTML close. ये आपका सिंपल HTML5 का सिंटैक्स है। ठीक है, बट अब आपको अप्लाई करनी है इसके अंदर CSS। तो CSS आप कैसे अप्लाई करेंगे, फर्स्ट जो पार्ट हम डिस्कस करने वाले हैं वो है internal CSS। ठीक है, तो देखिए मैंने हेड टैग के अंदर ही लिखा हुआ है हेड टैग ओपन किया है। हेड टैग के अंदर मैंने यहाँ पर जस्ट टाइटल टैग के बाद लिखा है स्टाइल। स्टाइल टैग के आगे लिखा हुआ है type text slash C S S. ये आप लिखें या ना लिखें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो फर्स्ट ऑफ ऑल लिखा मैंने यहाँ पे स्टाइल टैग, और स्टाइल टैग को देखिए मैंने जस्ट हेड टैग क्लोज के ऊपर बंद कर दिया है। देखिए यहाँ पर स्टाइल टैग हमारा क्लोज हो चुका है, ठीक है। उसके बाद मैंने क्या किया है, ये है हमारे सिलेक्टर्स एच वन, जिनको सिलेक्टर नहीं पता वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए हुए हैं, देख सकते हैं, ठीक है। तभी आपको समझ आएंगे सिलेक्टर होते क्या हैं, ठीक है। तो एच वन यहाँ पे मैंने टारगेट किया हुआ है, इसको मैंने बैकग्राउंड कलर दिया हुआ है येलो, फॉन्ट साइज़ दिया हुआ है ट्वेंटी पिक्सल, ठीक है। इस टाइप से ही पी लिखा हुआ है, पैराग्राफ टैग को मैंने टारगेट किया हुआ है, उसको बैकग्राउंड कलर दिया है ग्रीन और फॉन्ट साइज़ दिया है फिफ्टी पिक्सल, ठीक है। और इसको लिखने का और तरीका भी है, देखिए सेम प्रॉपर्टी, देखिए बैकग्राउंड कलर यहाँ पे येलो है, यहाँ पर ग्रीन है। आप चाहते हैं कि आपकी एच वन में भी सेम कलर हो जाए और पी में भी सेम कलर हो जाए, तो आप उसके लिए क्या करते हैं, आप यूज़ करते हैं ग्रुपिंग रिप्रेजेंटेशन, कि आप इनको सिलेक्टर्स को ग्रुप में भी लिख सकते हैं। जैसे कि मैंने एच वन टैग लिखा, फिर कॉमा लगाया, फिर पी टैग लिख दिया, फिर अंदर ब्रेसेस के अंदर मैंने बैकग्राउंड कलर दे दिया रेड और फॉन्ट साइज दे दिया टेन पिक्सल। यह है कि आपका ज़्यादा स्पेस नहीं लगेगा। अगर आपको पता है कि आपने दो टैग लिए हुए हैं, एक एच वन लिया है और एक पी लिया है, और आपने दोनों का ही फॉन्ट साइज़ टेन पिक्सल करना है और दोनों के ही बैकग्राउंड कलर को रेड देना है, तो आप वहाँ पर आप ग्रुपिंग यूज़ कर सकते हैं, ग्रुपिंग रिप्रेजेंटेशन आप उसमें कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके बाद मैंने क्या किया, स्टाइल टैग क्लोज कर दिया है। अब देखो यहाँ पर एच वन और पी क्या हैं, एच वन और पी जो आप लिखते हैं हमेशा बॉडी सेक्शन के अंदर लिखते हैं, तो बॉडी में मैंने लिखा हुआ है पी टैग, पैराग्राफ टैग लिखा हुआ है और एक एच वन टैग लिखा हुआ है, ठीक है। इनको हमने एक बैकग्राउंड कलर और फॉन्ट साइज दे दिया है। आप इसके अगर आउटपुट चेक करेंगे तो आपका वो शो होगी। प्रैक्टिकल करेंगे इसका, आपको आउटपुट चेक करवाऊंगा। देखिए सेम प्रॉपर्टी यहाँ पर अप्लाई होंगी। बस ये है कि CSS को अप्लाई करने के थ्री वेज हैं, जो कि फर्स्ट वे हम आज डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। तो अब हम चलते हैं अपने एडिटर में। तो इसको मैं कर रहा हूँ क्लोज, और देखिए मैंने यहाँ पे एक फोल्डर बनाया हुआ है डेस्कटॉप पे जिसका नाम है CSS3, ठीक है। इसको मैं राइट क्लिक करके ओपन विद कोड कर लेता हूँ, यानी कि open with Visual Studio Code. इसको मैंने वहाँ पे ओपन कर लिया है, ठीक है। और इसके बाद क्या करता हूँ, इस पेज को करता हूँ फुल, और यहाँ पर देखिए मेरा फोल्डर यहाँ पर आ चुका है CSS के नाम से। अब क्या करना है हमने, यहाँ पे एक पेज क्रिएट करना है फर्स्ट। तो यहाँ पर इसका मैं लिखता हूँ नाम internal C S S dot H T M L ये लिखा, एंटर प्रेस किया तो हमारा एक यहाँ पर देखिए एक HTML का डॉक्यूमेंट यहाँ पर बन चुका है internal C S S dot H T M L. ठीक है, अब यहाँ पर हमने सिंपल पहले लिखना है हमने HTML5 का सिंटैक्स। तो HTML5 का सिंटैक्स आपको पता है क्या होता है, तो ये मैंने एक्सक्लेमेशन साइन दिया और एंटर किया। देखिए मेरा जो है बेसिक सिंटैक्स जो है HTML का वो लिखा चुका है। इसको मैं करता हूँ सिंपली सेव। ठीक है, अब उसके बाद आपको करना है स्टाइलिश, इंटरनल स्टाइलिंग। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं क्या करता हूँ, टाइटल में लिख देता हूँ, टाइटल में नाम दे रहा हूँ मैं internal CSS। ठीक है, अब हम बॉडी सेक्शन के अंदर आते हैं, यहाँ पर एक एच वन टैग लिखते हैं। ठीक है, एच वन टैग लिखा और एच वन के अंदर लिख रहा हूँ मैं हेलो वर्ल्ड। ठीक है, हेलो वर्ल्ड लिखा। सेम ऐसे ही मैं यहाँ पर एक और टैग लिख रहा हूँ, पी टैग। तो पी टैग मैंने ओपन किया और पी टैग क्लोज किया और यहाँ पर मैं कुछ भी लिख रहा हूँ ऐसे कि hello internal C S S style sheet. Just demo मैंने एक लाइन लिख दी यहाँ पर। ठीक है, अब हम इसको सेव करते हैं और क्रोम में चलते हैं और जाकर चेक करेंगे इसकी आउटपुट। तो मैं यहाँ पर देखिए मैं जो फाइल है यहाँ पर बन चुकी है, इसमें करता राइट क्लिक करता हूँ और इसको open with Google Chrome. Google Chrome में इसको मैंने ओपन कर लिया है और देखिए ये आपको हेलो वर्ल्ड और hello internal C S S style sheet यहाँ पर आपको लिखा आ गया है। ठीक है, अब आपने क्या करना है, इसको करना है स्टाइलिश, इंटरनल स्टाइलिश करना है। ठीक है, अभी इस, इस डेमो टेक्स्ट में जो आप यहाँ पर लिखा हुआ है H T M L five syntax, यहाँ पर मेटा लिखा हुआ है। अभी आपको मेटा के बारे में अगर पता है तो बेटर है, नहीं तो आप मेटा के भी वीडियोस आप देख सकते हैं। ठीक है, इसको मैं सिंपली ऐसे कर रहा हूँ कट। ठीक है, अभी पता नहीं होगा तो इसको सेव कर रहा हूँ और अब जस्ट टाइटल के बाद मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर स्टाइल टैग ओपन करता हूँ। जैसे ही मैं स्टाइल लिखूंगा, देखिए इसका बेनिफिट ये है वी एस कोड का, ये ऑटोमेटिक आपको शो कर देता है। जस्ट आपने क्या करना है, इसको एंटर प्रेस करेंगे तो आपका स्टाइल टैग ओपन और स्टाइल टैग भी साथ के साथ क्लोज हो जाएगा। अब आपको करने हैं, इस पर अप्लाई करने हैं सिलेक्टर्स। सिलेक्टर्स क्यों अप्लाई करते हैं हम, कि एक एलिमेंट को टारगेट करने के लिए, एक एलिमेंट को स्टाइलिश बनाने के लिए। अब हेलो वर्ल्ड लिखा हुआ है, मैं चाहता हूँ कि हेलो वर्ल्ड जो लिखा हुआ है उसका कलर हो जाए रेड। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, एच वन को करेंगे टारगेट। जो सिलेक्टर होते हैं हमारे वो होते हैं फोर टाइप के, हमने डिस्कस किए हैं। ठीक है, तो आप उनको रीड कर सकते हैं। तो एच वन को मैंने टारगेट कर लिया है। अब एच वन को मैंने कलर देना है। सबसे पहले लिखूंगा पहली प्रॉपर्टी कलर, कलर यानी कि रेड। सेव करता हूँ, क्रोम में चलता हूँ और जाके पेज को रिफ्रेश करता हूँ। देखिए इसका जो कलर है वो रेड हो चुका है, ठीक है। सेम ऐसे अगर आप चाहते हैं इसका बैकग्राउंड कलर देना चाहते हैं तो बैकग्राउंड कलर लिखिए यहाँ पर इस टाइप से, और बैकग्राउंड कलर मैं दे रहा हूँ ग्रीन। सेव करेंगे और क्रोम में आएंगे, रिफ्रेश करेंगे, देखिए इसका बैकग्राउंड कलर है वो ग्रीन हो चुका है, ठीक है। सेम ऐसे ही आप अप्लाई कर सकते हैं पी टैग के ऊपर। तो सिंपल ही इसी को मैं कॉपी करता हूँ और यहाँ पे एंटर प्रेस करके इसको पेस्ट करता हूँ और सेम एच वन की जगह करता हूँ पी और कलर मुझे चेंज करना है, इसका कलर मैं कर देता हूँ वाइट, ठीक है। सेव करते हैं और क्रोम में आते हैं, रिफ्रेश करते हैं। देखिए इसका कलर जो है वाइट है और बैकग्राउंड कलर वही ग्रीन का ग्रीन आ चुका है, ठीक है। इस टाइप से आप internal CSS को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए एक चीज़ मैंने और बताई थी, ग्रुपिंग करना। ग्रुपिंग का क्या यूज़ है, मान लीजिए मैं एच वन को भी सेम कलर देना चाहता हूँ वाइट, और पैराग्राफ को भी मैं वाइट देना चाहता हूँ और उनके बैकग्राउंड कलर को भी दोनों को ग्रीन चाहता हूँ। तो मैं क्या करूँगा, अब डबल डबल मैंने लिखा हुआ है तो डबल ना लिख के मैं कर दूंगा इनकी ग्रुपिंग। तो पी लिखा है, पी के जस्ट पर कोमा लगाना है और यहाँ पर एच वन टैग लिखना है, सेव कर देना है जस्ट, ठीक है। कोमा लगाया, ग्रुपिंग हो गई इनकी। अब आकर आप चेक करेंगे, रिफ्रेश करेंगे और देखिए दोनों का कलर जो है वाइट हो चुका है और बैकग्राउंड कलर ग्रीन हो चुका है, ठीक है। तो ये था हमारा internal CSS, ठीक है, कि internal CSS हम कैसे अप्लाई करते हैं एक HTML web page के अंदर और ग्रुपिंग कैसे करते हैं, ठीक है। So that's it for this video. I will see you in next video. Bye bye.